असलाम लेकूम, वेलकम बेक टो मैं चैनल, लाइस्टाइलविटी.चीज कलेक्शन सरगोदा हमारे गार्डन में फूल और पौदों के इलावा, अगर कुछ हमारे ही याद के क्रियेट कियोए अब्जेक्ट्स हों, तो हमारा गार्डन बन जाता है क्रियेटिव गार्डन हमारी किचन बास्केट्स हों या फिर बच्चों के तूटे हुए खिलाउने, हम हर चीज में क्रियेटिविटी तलाश कर ही लेते हैं, इसी बज़ा से मैंने ये एक हाउस सिलेक्ट किया है, जिसको मैं अपने गार्डन में as a decoration इस्तमाल करने वाली हूँ, इसको मजीद beautiful बन प्यारा लगेगा फिर ये, तो इसके लिए मैंने क्या करना है, यहां पर मैंने बास्केट्स लगानी है, हम है nature lovers, तो फूलों और पौदों के बगार तो गुजारा है ही नहीं हमारा, तो ये जो डोर है देखें, ये भी अनकम्प्लीट सा है, और ये भी मुझे बिलकुल अ इसके आगे इसके लिए मैं क्या लूँगी, इसके लिए मैंने ये चोटे-चोटे ये पीसीज काटे हैं इसके जो कॉपई इसके होते हैं ना अगते तो वो मैंने काट लिया है, तो ये मैंने इसका एक पैटन सा बना लिया है, चोटी सी बास्केट बन गई है ये, इसको मै अच्छा लगा मैंने कर लिए देखें ये कॉपी का शुरू का जो गता सा होता है ना ये वो है तो ये देखें मैंने फोल्डिंग इसकी की है ये जो है यहां पर हम लगाएंगे गलू गलू लगा के हम इसको करेंगे इसके साथ अटैच और ये चुटा सा कर्व जो है ये अदर लगेगा ठीक है तो इस तरह से आपने बना लेनी है ये मेरी टोटल जो है वो नाइन वो है विंडोज तो मैं उसके अंदर इनको अटैच करती जाओंगी और फिर मैं आपको दिखाओंगी कैसे इसको हमने बनाना है सारा चलें सारा मैं आपको बताती हूं इसका प्र चाइच क्टिंग मैं तो कुए प्राइच करूगी कि अच्ज को दूसरी बी और उसको मैं लगाती जाओंगी यह देखें मां अटैच करते हूंगी इसको इसके नीचे से आपने सको अच्छे से मेरे पास एक पैंसिल है उससे मैं इसको नियु अच्छी तरह से आटैच कर इसको उची तरह से दबादें ए मेरे नेंस जो है ना इतने बड़े बड़े नहीं है लेकिन मैंने यह वाला जो प्ठेका नेल है ना इसको बड़ा रखावा ताकि मैं, यह मुझे हेल्प करता है हर जगा पर, यह देखें इसको मैंने अच्छे से प्रेस कर लिया, बस यह हमारी बेस है, इससे हमने अच्छी तरह से अटैच करना है, और उसके बाद हमारी शेप जब खुद बाखुद बन जाएगी, एक बास्क अब इसको हम करेंगे, इसकी शेप ऐसे बनाएंगे, थोड़ा थोड़ा सा बारीकी का काम है, यह हमने इसको यहां पर अटैच करना है, तो यह हमारी क्या बनी जाएगी, एक छोटी सी बास्किट, यह देखें आपको, अभी से इसकी शेप नजर आने लगी है, इदर हम इसके साथ अटैच करते हैं, थोड़ी देर आपको पकड़ना पड़ाएगा, इसके पीछे भी मैं कुछ रखती हूं ताके हीले ना पीछेज़े, यह हाउस जाए हो, हिल रहा है बहुत जादा, यह देखें, यह देखें, यह देखें, यह बन गई न, एक उसकी बास्किट बन गई, छोटा साइस के अंदर हम रखेंगे स्पेस, और एक बास्किट का लुक आ जाएगा, यहां हमका जब कलर करेंगे, और फलार्ज लगाएंगे, तो यह बिलकुल हमें लगेगा कि छोटी छोटी सी बास्किट हैं, और जो हमारा हाउस है, वो बड़ा यह देखें, मैंने इसके हिसाब से इसको मोड लिया, जैसे मैंने लाइन्स लगाई थी, उसके हिसाब से आपने इसको फोल्ड करना है, और यह देखें, यहां से मैंने फोल्ड किया इसको, ठीक है? यह आपको अब समझा गया होगा, यह देखें, मैंने इसको कर लिया, ठीक, अब मैंने यहां से इसको सारी बास्किट जो है लगा ली है, अब मैंने इसके उपर करने, कलर्स, कलर्स करने सब को आते हैं, अच्छे तरीके से, आपकी क्रियेटिविटी जहां तक जाती है, इनको मैंने क्या करना है, इनको मैंने एक जो बनी वी थे ना विंडो इसमें से निकाल के, और बस इदर सेट कर देना है, और कलर्स मैंने कर ली हैं, यह देखें, ऐसे लग रहा है, जैसे बेलें चड़ी वी होती हैं घरों के उपर, मैंने वो स्टाइल बनाया है इसका, तो जना फाइनल लोक, यह मैंने बनाई है, रूफ इसकी, वो किससे बनाई है, वो जिससे मैंने अपने जेट प्लांट के उपर, जो मैंने गोंसला बनाया था ना, यह मैंने एक जाड़ू बचा के रखी हुई है, उसके यह सारे जो हैं, वो तिनकी है, यह मैंने इसके उपर लगा दिये ये कॉर्टेज सब लुक दे रहा है ठीक है उसके बाद ये देखें नीचे आप सारा चेक कर सकते हैं किस तरह से मैंने इसको डेकुरेट किया है और ये देखें कलर किया है मैंने सारे दर्वाजों पे खिर्कियों पे ब्राउन कलर ताके थोड़ी सी नीड लुक आज है तो ये थी आज की क्रियेटिविटी उमीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए और मुझे कीजिए सब्सक्राइब ओके जी अल्ला हाफिज बन्हाइब बन्हाइब आई है तो गज हुआ दो झाल